Hello everyone, welcome to Commerce Net Point. I'm CA Tripti Singh and our topic for today's class is Fundamental Accounting Assumptions और Concepts. तो बच्चे यहाँ पे ध्यान देने वाली बात यह है कि हम fundamental accounting assumptions पढ़ने वाले हैं, ठीक है। assumptions या Concepts पढ़ने वाले हैं, हम प्रिंसिपल्स नहीं पढ़ेंगे। तो प्रिंसिपल्स अलग होते हैं, assumptions और Concepts जो हैं वो अलग होते हैं। तो, अ, जो हमारा accounting स्टैंडर्ड्स हैं, जो भी अकाउंट्स आपका चलता है वो कैसे चलता है, accounting स्टैंडर्ड्स के बेसिस पे चलता है, है ना। तो इंडिया के जो accounting स्टैंडर्ड्स हैं वो सिर्फ तीन, अ, हमारे पास ऐसी चीज़ें हैं, तीन ही assumptions बताते हैं कि हमारे पास तीन fundamental accounting assumptions हैं। तो बाकी के सारे जो भी चीज़ें हैं बहुत सारी, वो सारे आपके क्या हैं, वो प्रिंसिपल्स हैं। ये क्या है जो अब आज हम पढ़ने वाले हैं, ये सिर्फ assumptions हैं जो कि सिर्फ और सिर्फ तीन हैं। ध्यान रखना इस चीज़ को अच्छी तरीके से, ठीक है। तो ये क्या है, assumption का मतलब क्या होता है, जिन चीज़ों को हम पहले से एज्यूम कर लेते हैं, यानी कि बिजनेस अगर नहीं भी बोलेगा तो हम मान के चल रहे हैं कि हाँ बिजनेस ने ये सब चीज़ें फॉलो की होंगी, और बिजनेस के लिए फॉलो करना मैंडेटरी भी है। अगर वो किसी भी कारण से इनको फॉलो नहीं करते तो इस चीज़ को उनको क्या करना होगा, डिस्क्लोज करना होगा अपनी फाइनेंशियल स्टेटमेंट के अंदर कि क्या कारण था, किस वजह से उन्होंने इसको फॉलो नहीं किया है। तो बच्चे चलो पहली पढ़ते हैं हम अपनी, अ, जो हमारी assumption है वो क्या है, goingconcern की। goingconcern यानी कि व्यापार जो है वो आपका लगातार चलता रहेगा नियर फ्यूचर में। No plan of winding up in the nearer future, कि अभी आपका कोई भी प्लान नहीं है कि आप नियर फ्यूचर में अपने बिजनेस को बंद करने वाले हो, ये बात हम मान के चलते हैं। और इसी के ही वजह से आप रीड खुद से कर लेना बच्चे, मैं बस जल्दी जल्दी समझा देती हूँ आपको, क्योंकि हम टू द पॉइंट पढ़ेंगे, यही हमारा जो है मेन ऑब्जेक्टिव है कि छोटी छोटी वीडियो में टू द पॉइंट पढ़ेंगे। तो इसी goingconcern की वजह से आपने देखा होगा कि अगर आप एक मशीनरी खरीद के लेकर आते हो, कोई भी आप अपनी फिक्स्ड एसेट खरीद के लेकर आ रहे हो, तो उस फिक्स्ड एसेट को मान लो दस सालों के अंदर, दस साल की लाइफ है, तो आप उसका डेप्रिसिएशन कितने सालों में बांट रहे हो, आप दस सालों में बांट रहे हो। तो ये हम इसीलिए तो बांट रहे हैं दस सालों में, क्योंकि हमें उम्मीद है कि हमारा बिजनेस दस साल तो चलेगा ही, उससे भी आगे चलता रहेगा। तो ये आपका इसी का एक एग्जाम्पल हो गया। Second example deferred revenue expenditure आप देख सकते हो कि कौन से होते हैं। जैसे मान लो एडवर्टीजमेंट पे आपने खर्चा कर दिया तो मोटा पैसा आपने पहले साल में दे दिया, लेकिन उसका बेनिफिट आपको लग रहा है कि मैं पिछले अगले पाँच सालों के अंदर उठाऊंगा, है ना। तो जो नेक्स्ट फाइव ईयर्स हैं उसके अंदर आप क्या कर देते हो, उस डेफर्ड रेवेन्यू एक्सपेंडिचर को बांट देते हो। तो ये भी क्या शो कर रहा है कि बिजनेस जो है वो आगे चलता रहेगा, बिजनेस का नियर फ्यूचर में बंद होने की कोई भी संभावना नहीं है। ठीक है बच्चे, तो प्लीज़ रीड एक बार खुद से कर लेना, ये सब कुछ ही लिखा हुआ है आपको, मैं सिर्फ समझा दे रही हूँ आपको। देन सेकंड हमारी कौन सी assumption है, Consistency की। कंसिस्टेंट यानी कि हम सेम जो Concepts हैं उनको फॉलो करते रहेंगे। इसका सबसे अच्छा एक एग्जाम्पल हमेशा से बचपन से हम पढ़ते हुए आ रहे हैं डेप्रीसिएशन का, कि डेप्रीसिएशन के मान लो आप एस एल एम भी यूज़ कर सकते हो मेथड, स्ट्रेट लाइन या फिर रिटर्न डाउन डब्ल्यू डी बी, वो भी या यूज़ कर सकते हो आप।
तो अब कंपनी को कोई एक मेथड सिलेक्ट करना है। अगर उसने एस एल एम चूज़ कर लिया तो वो हमेशा साल दर साल एस एल एम ही फॉलो करेगी, और अगर डब्ल्यू डी वी फॉलो किया तो डब्ल्यू डी वी ही फॉलो करेगी। तो ये हमारा, अ, कौन सी assumption कहती है, ये Consistency की assumption कहती है। ऐसा हम किस वजह से करते हैं? ऐसा हम इस वजह से भी करते हैं कि हमको, हमें अपनी कंपनी की जो परफॉर्मेंस है उसको एनालाइज करने में आसानी रहती है। तो हम अगर अपनी ही कंपनी की पिछले सालों से तुलना करेंगे, पिछले साल में हमारी कंपनी ने कितना प्रॉफिट अर्न किया था और इस साल कितना किया है, तो हमें भी उसके अंदर क्या रहती है, आसानी रहती है। तो इसलिए हम क्या करते हैं, Consistency को फॉलो करते हैं और मैनेजमेंट को भी ये डिसीजन मेकिंग के अंदर हेल्प करती है, ठीक है ना। इसके बाद दूसरी चीज़ कि भाई क्या मैम अब हम इनको चेंज नहीं कर सकते, अगर एक बार डब्ल्यू डी वी यूज़ कर लिया तो क्या हम कभी भी अपने फ्यूचर में एस एल एम यूज़ ही नहीं कर सकते? तो बच्चे चेंज कर सकते हो, पर लेकिन उस वो दो कारण हो सकते हैं आपके पास। पहला क्या, या तो कोई भी स्टैट्यूटरी रिक्वायरमेंट है, यानी कोई लॉ जो है वो बोलता है आपको चेंज करने के लिए तो आप करोगे, या फिर सेकंड कि मेथड चेंज करने से एक बेटर व्यू जो है वो आप एक ट्रू जो पिक्चर है अपने बिजनेस की वो शो कर पाओगे। तो इन दो केसेस के अंदर आप चेंज भी कर सकते हो, लेकिन उसके लिए आपको अपने फाइनेंशियल, अ, जो स्टेटमेंट है उसके अंदर आपको डिस्क्लोज करना पड़ेगा कि आपने अपना मेथड जो है वो चेंज किया है इस साल, और साथ ही साथ उसका आपको रेट्रोस्पेक्टिव इफेक्ट भी दिखलाना होगा। रेट्रोस्पेक्टिव इफेक्ट यानी पिछले सालों में उसकी वजह से जो भी इफेक्ट पड़ा है आपके, अ, बिजनेस के ऊपर, उसकी आप क्या कर दोगे, एक एडजस्टमेंट एंट्री पास कर दोगे। ठीक है बच्चे, तो फिर से रीड कर लेना अगेन इसको, तो आपको इजीली सब कुछ समझ में आ जाएगा। Then next हमारा लास्ट जो है assumption वो कौन सी है, accrual की। Accrual assumption हमारी क्या कहती है, वो कहती है कि जो भी आपको बिजनेस के अंदर, अ, जो भी आप चीज़ों को रिकॉर्ड कर रहे हो वो किस बेसिस पे करोगे, accrual बेसिस पे, ना कि कैश बेसिस पे। यानी कि अगर आपने कभी भी सेल की तो अगर, अ, ये डिसाइड करना है, मान लो आपने मार्च में, मार्च के महीने में आपने सेल की और उसका पैसा आपको मिला अप्रैल में, तो हम ये नहीं देखेंगे कि कैश कब रिसीव हुआ, हम ये देखेंगे कि हमारी सर्विस जो थी या हमारी सेल जो थी वो कब एक्रू की हमने। तो अगर हमारी सेल जो है वो मार्च के महीने में हो चुकी है तो आप उसको इसी वाले साल में शो करोगे, ना कि नेक्स्ट ईयर में, क्योंकि अप्रैल से नेक्स्ट ईयर स्टार्ट हो जाएगा। तो accrual assumption जो है वो हमारी यही कहती है कि accounting transactions are recorded in the books of account once they are accrued, है ना। जब एक्रू हुई उस समय हमें उनको रिकॉर्ड करना है, irrespective the actual cash is received और नोट। एक्चुअल में पैसा रिसीव किया है या नहीं किया है उस बात से हमें कोई भी फर्क नहीं पड़ता है। ये कौन कहता है, ये हमारी accrual assumption कहती है। तो आज की क्लास में बच्चे हमने सिर्फ assumption पढ़नी है, Principal हम अपनी नेक्स्ट वीडियो में पढ़ेंगे। तो अब इसके बाद हम कुछ MCQs करते हैं, ओके।
चलो तो अपना फर्स्ट MCQ करते हैं। According to accrual concept of accounting, financial और business transaction is recorded A when cash is received और paid, B when transaction occurs, C when profit is computed, या फिर D when balance sheet is prepared. तो बच्चे अभी हमने देखा था कि हमारी accrual Concept के हिसाब से जब भी कोई भी ट्रांजैक्शन अकर होती है, है ना, जब भी वो एक्रू होती है उस समय हम उसको क्या कर लेते हैं, रिकॉर्ड कर लेते हैं। कैश कब मिला नहीं मिला उस चीज़ से हमें कोई भी फर्क नहीं पड़ता। तो राइट आंसर क्या होगा हमारा, right, uh, answer is option B, यानी when transaction occurs. Okay, okay, next question is a company is a goingconcern if A its balance sheet shows a strong financial position, B its income statement for the current year shows huge profit, C there is no evidence that it will or will have to cease operations within foreseeable future, या फिर D it is a public limited company. तो अगेन बच्चे goingconcern के अंदर हमने क्या पढ़ा था कि बिजनेस का आपका, अ, नियर फोरसेबल फ्यूचर यानी जो आगे आने वाला भविष्य है उसके अंदर उसके बंद होने की कोई भी संभावना फिलहाल हमें दिखाई नहीं दे रही है। So the right answer is C, there is no evidence that it will or will have to cease operations within foreseeable future. All right. Now question number 3. According to the convention of consistency, consistency की कन्वेंशन के हिसाब से देखते हैं क्या A accounting policies and practices once adopted should be consistently followed. Okay. B accounting policies and practices adopted may be changed as per the management's decision. ध्यान रखना बच्चे, मैनेजमेंट डिसीजन बोल रहा है, है ना। C accounting policies and practices once adopted cannot be changed under any circumstances, और D none of the above. तो बच्चे मैनेजमेंट डिसीजन के हिसाब से कभी भी चेंज नहीं कर सकते हो, है ना। हमने देखा था कब चेंज तो कर सकते हैं, हाँ, लेकिन कब कर सकते हो, पहला तो अगर या तो स्टैट्यूटरी रिक्वायरमेंट हो तब, या फिर दूसरा क्या बताया था मैंने आपको कि अगर कोई बेटर, अ, व्यू या better true and fair picture वो शो कर रही हो तब वो उसको चेंज कर सकते हैं, लेकिन उसके लिए भी उनको क्या करना पड़ेगा, डिस्क्लोजर करना होगा और साथ-साथ रेट्रोस्पेक्टिव इफेक्ट की एक एडजस्टमेंट एंट्री भी पास करनी होगी, है ना। तो इसलिए बी हमारा ठीक नहीं है क्योंकि मैनेजमेंट डिसीजन बोल रहा है वो। ओके, तो हमारा करेक्ट, अ, ऑप्शन क्या है, A. So the answer is A, accounting policies and practices once adopted should be consistently followed, वो हमें कंसिस्टेंटली फॉलो करनी ही पड़ेंगी। तो ऑप्शन बी क्यों नहीं है बच्चे, समझ में आ गया ना। तो आज की हम क्लास अपने यहीं पे ख़त्म करते हैं। अगर किसी भी बच्चे को कोई भी डाउट है तो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में आप लिख के बताइएगा, और अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ लाइक शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करना चैनल को। और थैंक यू सो मच।